Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूँ आपके साथ में विन्नी और आज मैं एक्सपीरियंस लेकर आई हूँ पूजा जी का कि बाबा किस तरीके से हमारे लिए सेवियर होते हैं, बाबा हमारी रक्षा किस प्रकार करते हैं। हम जब भी बाबा को पुकारते हैं ना, बाबा डेफिनेटली आते हैं और हमें क्योर करते हैं। बाबा हमेशा हमारी रक्षा करते हैं, बाबा हर तरीके से हमारी रक्षा करते हैं। उदी के द्वारा बाबा साक्षात खुद भी आते हैं, बाबा किसी और के माध्यम से भी आते हैं। लेकिन इस एक्सपीरियंस में पूजा जी की मदद की है बाबा की उदी ने। जो चमत्कार किया है वो बाबा की उदी ने किया है। जिस उदी को हम बस यूँ ही महज एक राख समझते हैं ना, वो एक राख नहीं, वो एक चमत्कारी उदी है। बाबा की उदी बाबा का आशीर्वाद है, साक्षात बाबा का आशीर्वाद है वो। और कई भक्त ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता कि उदी क्या है। तो जो बाबा की उदी है ना, वो अखंडित है। साईं बाबा ने जो अपने हाथों से धुनी जलाई थी ना, वो आज तक अखंडित चल रही है, आज तक। और उसी धुनी का चमत्कार है, बाबा के हाथों की धुनी है वो। ये समझ लीजिए वो बाबा का आशीर्वाद है। वो है उदी जो संजीवनी है। हम सभी भक्तों के लिए वो संजीवनी है, बाबा का आशीर्वाद है। तो उसे एक महज राख ना समझे, उसे एक मिट्टी ना समझे, वो एक बहुत चमत्कारी है। तो चलिए मैं पूजा जी की वॉइस को ऐड करने जा रही हूँ। आप खुद ही सुनेंगे उनका बहुत ही प्यारा एक्सपीरियंस कि किस तरीके से बाबा ने एक निशान भी नहीं पड़ने दिया जब उन पर कोई परेशानी आई। तो आप खुद सुनेंगे, मैं उनकी वॉइस को ऐड कर रही हूँ। और अगर आपके भी कोई एक्सपीरियंस हो तो ज़रूर शेयर करें। स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। अगर कॉल नहीं उठता है तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, ये भी बाबा की एक सेवा है। तो बहुत सारे डिवोटीज़ ऐसे हैं जिनके साथ में हर रोज़ चमत्कार होते हैं, लेकिन वो कभी शर्म की वजह से या कभी किसी और वजह से ना बताते नहीं, लेकिन उन्हें बताना चाहिए, क्योंकि आपके माध्यम से कितने ही बच्चे हैं जिनके जीवन में सुधार हो सकता है, कितनों का जीवन बदल सकता है। तो ये काम ज़रूर करें, ये सेवा ज़रूर करें, ये बाबा की सेवा है। अगर चाहते हैं कि बाबा आपसे प्रसन्न रहे तो ज़रूर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए मैं लूँगी समाप्ति, लेकिन मैं पूजा जी की वॉइस को ऐड कर रही हूँ, आप उनका अनुभव सुनेंगे, ठीक है। ओम साई राम, जय साई राम।
ओम साई राम। हेलो मेरे साईं परिवार के जो भी मेरे भाई बहन हैं, जो भी मेरे माता पिता हैं साईं परिवार विनीति के चैनल पे, मैं सभी को सबसे पहले तो प्रणाम करती हूँ और अपना अनुभव मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। मेरा ये जो अनुभव है, ये साईं बाबा जी के उदी के ऊपर है। और ये जो अभी नवरात्रि बीती है, उसी के आई थिंक सप्तमी या अष्टमी वाले दिन का है, कुछ ऐसे ही का है। हुआ कुछ ऐसे कि मेरी मदर नौ दिन का व्रत रखती हैं नवरात्रि में और मेरे यहाँ कलश स्थापना होती है। तो मेरी मदर बोलती हैं कि वो जो फलाहार होता है, उसमें सिंघाड़े की आटे की और आलू मिला करके जो पकौड़ियाँ छानी जाती हैं।
उसको वो बोलती हैं कि मैं जो हूँ इसको मैं फटाफट सेप में डा, डालती हूँ। आप ऐसा करो ना कि कढ़ाई मैंने रख दी है गैस पे, तेल गर्म हो गया होगा, एक बार चेक कर लो और कि गर्म है कि नहीं, तो ये मेरी पकौड़ियाँ आप क्या करो कि तल के निकाल दो। तो मैं गई, मुझे मम्मा ने दो पकौड़ियाँ प्लेट में करके दी। मैं गई और मैंने पैच भी किया, उसको चेक भी किया कि हाँ तेल गर्म हो गया अच्छा खासा। उसके बाद से अचानक से जो मैं पकौड़ियाँ डाली, तेल छटक करके, मतलब खौलता हुआ तेल, वो मेरे एकदम हाथ का जो मतलब मेरा लेफ़्ट सॉरी राइट हैंड है, उस हाथ के जो हमारी कलाई होती है वहाँ पे आकर के लगा। और मेरा ऐसा लगा ना कि ओ माँ, कितना मुझे तकलीफ़ हुआ, मैं आपको बता नहीं सकती। तुरंत मैं बाबा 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 करने लगी, बाबा बाबा मेरा हाथ जल गया, बाबा मेरा हाथ जल गया, बहुत तकलीफ़ था। मैं आपको बता रही हूँ, लोग बोलते हैं कोलगेट लगाने को, ठंडा पानी, तो मैं आ, उस टाइमिंग में मैं प्रॉपर ऊदी जल रखती थी। मैं ऊदी जल जाके लगाई पहले, उसके बाद से फिर मुझे बहुत ज़्यादा अंदर से जलन आ रहा था कि अरे बाप रे ये क्या हो गया। फिर मैं जब बाथरूम में गई, मुझे मतलब इतना मैं बाथरूम में बंद करके अपने आप को खूब रोई, जैसे बच्चा रोता है, मैं बाबा बाबा करके बाथरूम में अपने आप को बंद करके रो रही हूँ कि बाबा मेरा हाथ जल गया, प्लीज़ बाबा मुझे ठीक कर दो। मैं मैं मतलब एकदम छोटे नन्हे बच्चे की तरह मैं रो रही थी। और आपको विश्वास दिलाऊं कि उसके बाद से जो उदी होती है, उदी को ले करके अपने हाथ पे मैं उसको हल्का सा एक बूंद उसमें केवल पानी मिलाई थी और उसका पूरा जैसे कि किसी चीज़ पे लेप करते हैं वो मैं लेप कर दी। और मतलब मैं बाबा जी से बोली कि बाबा मेरा ये हाथ जल मतलब ठीक हो जाए बाबा, इस पे कोई छाला ना पड़े, कोई दाग धब्बा ना पड़े बाबा। आपको मैं बता रही हूँ कि पूरी रात मैं इतने आराम से सोई, मुझे कोई कष्ट नहीं हुआ। और अगले दिन जब मैं उठी थी ना, तो कोई जलन का नाम और निशान नहीं था और कोई छाले नहीं पड़े। छाले जैसे कि बिल्कुल दब से गए थे और बस पपड़ी लग कर के वो निकल गया अपने आप। आप इसको क्या मानेंगे कि बाबा की उदी कितनी चमत्कारिक है कि तेल खौलता मेरे हाथ पे पड़ा और वो भी दो जगह पड़ा था और उन दोनों जगहों पे मुझे इतनी बेतहाशा जलन थी कि मैं एकदम रो गई, छटपटा गई, जैसे बिना पानी के मछली छटपटाने लगती है जब उसको हम पानी से निकाल देते हैं, तो वैसे मेरी हालत थी, इतना मुझे जलन था। और अचानक से वो जलन जब मैंने उदी जल लगा दिया और मैं बाबा जी के सामने रो रो के प्रेयर की कि बाबा मुझे ठीक कर दो, मेरा हाथ पे कोई छाला ना पड़े बाबा।
मतलब आधी रात बीतते बीतते अगली सुबह आते आते मेरा वो दर्द, मेरा वो जलन का जो घाव था वो गायब हो गया। और बस दिखा क्या तो पपड़ी आ गई और अपने आप पपड़ी आकर के स्किन एकदम नीट एंड क्लीन, कोई दाग धब्बा नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई तकलीफ नहीं। बाबा की उदी रियली बहुत चमत्कारिक है। मेरा ये उदी पे तो मतलब अनुभव, मैं उदी के लिए बोलूँ तो मेरे पास में बहुत सारे अनुभव हैं, लेकिन इसको मैंने अपनी आँखों देखी ये चीज़ मैंने रियलाइज़ की कि अभी जैसे हम पीते हैं तो हमारी इंटरनल जाके वो काम करती है, लेकिन जब एक्सटर्नली हम किसी चीज़ पे उदी को मतलब लगाते हैं तो फिर अगर हमें वो एक्सटर्नल किसी भी बॉडी या कहीं पे भी हमको लगाने के बाद में उसका रिज़ल्ट आँखों देखी दिखता है तो हम उसको क्या मानते हैं कि साइंस या फिर बाबा? नहीं, विज्ञान से बड़े, विज्ञान से परे हमारे बाबा हैं। मैं इस चीज़ को मानती हूँ। जहाँ पे विज्ञान बोलता है कि जलने के बाद में आपको ये हो सकता है, ये दाग आ जाएगा, मैं बोलती हूँ कि बाबा की उदी अगर किसी स्पॉट पे भी लगा रहे हैं और मन से लगा रहे हैं, दिल से लगा रहे हैं, तो रियली वो चीज़ धीरे धीरे करके एकदम से हमारे शरीर से ख़त्म हो जाती है, वो दाग हमारे शरीर से हट जाता है। तो ये मेरी उदी का अनुभव है, बहुत ही प्यारा, बहुत मतलब मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं शब्दों में उस चीज़ को बयां ही नहीं कर सकती कि जो आप बीती ये उदी के साथ में मेरे साथ में हुई, जो बाबा जी मेरे साथ साथ में लीला किए। मैं अभी तो ये कम शब्द हैं उदी के लिए, मैं आपको बता नहीं सकती कि मतलब कितना उस दिन मुझे तकलीफ़ था और ये उदी ने क्या चमत्कार दिखाया मुझे। बस आप भी विश्वास करें, यही कहना चाहूँगी, बाबा हमारे बहुत ही दयालु हैं, कृपालु हैं, वो सब पे अपनी रहम नज़र रखते हैं और सब पे बस करम भी करते हैं अपना। बस उनको समझने की बात है कि बाबा को मतलब कहते हैं ना कि आप बस मानो, उनके सामने हाथ जोड़ दो, उनको कुछ नहीं चाहिए, बस उनको हमारी भक्ति चाहिए, विश्वास चाहिए, धैर्य चाहिए, श्रद्धा चाहिए। आप भी यही कीजिए। सभी से मैं यही कहूँगी कि बाबा पे अटूट विश्वास कीजिए। ओम साई राम, जय साई।